जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर एमपी जीके के नदियों से संबंधित अपन महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर पढ़ रहे हैं। तो सभी लोग आ जाइएगा, वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज दो बजे अपनी एक क्लास होती है जहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन लाए जाते हैं। तो आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, देखिए। आज का फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि सोनेर सहायक नदी है खालिस्तान की, किसकी सहायक नदी है ये आपके लिए बताना है, बताइए। चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर एक सौ बानवे है और एक सौ बानवे में आप सभी का सही आंसर क्या होगा, तो बिल्कुल सही नर्मदा आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक जो है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्या है सही आंसर? नर्मदा आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, यहाँ पर <coughs> आपसे पूछा गया है पंचानवे जो तिरानवे क्वेश्चन ये तो कल हो गया था। ये कौन सी चट्टान है अपन ने पढ़ा था कि ये संग जो है भेड़ाघाट धुआंधार जलप्रपात है, ये संगमरमर की चट्टानें हैं ये, और ये जो है पानी यहाँ पर पानी भरा है, धुआंधार जलप्रपात है, नर्मदा नदी पर ये जो है बना है, कहाँ पर? भेड़ाघाट जबलपुर में। यहाँ से पढ़ना था अपन को, महत्वपूर्ण क्वेश्चन था कि अंजार एक नदी है जो खालिस्तान से गुजरती है। थोड़ी सी ब्लर हो गए हैं क्वेश्चन। अंजार एक नदी है जो खालिस्तान से गुजरती है, राजगढ़ से गुजरती है। कहाँ से? राजगढ़ से। अगला क्वेश्चन देखिए, छतरपुर में छतरपुर में दो नदियां हैं, कौन कौन सी हैं? ताप्ती और नर्मदा, या फिर गंगा और यमुना, सोन और केन, या फिर केन और खद्दर। बताइए। छतरपुर जिले में दो नदियां हैं, वह दो नदियां आपको चयन करना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। अंठानबेवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और अंठानबे में केन और खद्दर आपका यहाँ पर जो विकल्प नंबर डी है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर है। बहुत बढ़िया। मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले से दो महत्वपूर्ण नदियां केन और खद्दर होकर गुजरती हैं। मध्य प्रदेश के कटनी जिले से निकलने वाली केन नदी पन्ना और छतरपुर जिले की सरहद पर बहती उत्तर प्रदेश में यमुना नदी में मिल जाती है। छतरपुर जिले के प्रसिद्ध खजुराहो के दक्षिण समूह का प्रमुख मंदिर दुलादेव खद्दर नदी के किनारे बसा है। किस नदी के किनारे? खद्दर। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे आपसे पूछा है, मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा झरना कौन सा है?
लोध जलप्रपात है, चचाई जलप्रपात है, या फिर <coughs> बिशप जलप्रपात है, या कोटी जलप्रपात है। तो बताइएगा मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा झरना जलप्रपात पूछा गया है तो वह माना जाता है कौन सा? चचाई जलप्रपात। विकल्प नंबर आपका जो बी है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। जो चचाई जलप्रपात है मध्य प्रदेश के रीवा में बीहर, बीहड़ भी बोलते हैं, बीहड़ नदी पर स्थित है। यह प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात माना जाता है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर दो पूछा गया है, देखिएगा कि इवेन पूल जो एक स्नान पूल है खालिस्तान में स्थित है, पचमढ़ी में, चंबल में, खजुराहो में या फिर ताप्ती में। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 200 पूछा गया है, 200 में आपके लिए चयन करना है और 200 में आप सभी का सही आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि पचमढ़ी। क्या है सही आंसर? पचमढ़ी आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है। मध्य प्रदेश के पर्यटन स्थल पचमढ़ी में अनेक दर्शनीय और मनोरंजक स्थल हैं, जिनमें से एक इवेन पुल भी है। यह पुल वास्तव में एक स्नान पुल माना स्नान पुल है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है 201 बार क्वेश्चन, रनीह झरना जो है ये खालिस्तान नदियों द्वारा बनाया जाता है। जेल प्रहरी जैसे एग्जामों में पूछा गया है। अंकित जी बताइएगा क्या होगा 201 में सही आंसर? अंकित सीपी जी, रनीह झरना जो है, रनीह झरना ये खालिस्तान नदियों द्वारा बनाया गया है, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा ये केन और खद्दर, केन और खद्दर नदियों द्वारा बनाया गया है। विकल्प नंबर आपका क्या है सही आंसर? बी वाला विकल्प जो है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। रनीह झरना की बात करें तो ये जो है मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले के प्रसिद्ध पर्यटन स्थल खजुराहो से 20 किलोमीटर दूर जो है <coughs> केन नदी और यह जो खद्दर नदी है द्वारा निर्मित किया गया है। बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन पूछा गया है किसमें आया था विशाल जी? क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है 202 बार क्वेश्चन यहाँ पर दिया है। नर्मदा नदी एक बड़ी नदी है लेकिन यह वितरिका के पास नहीं है क्योंकि अरब सागर में निकास होने से पहले कई बांध हैं। यह बहुत ही बीहड़ इलाके से होकर गुजरती है। यह एक दरार घाटी के माध्यम से बहती है। यह नदी में बहुत कम पानी है खुद ही वितरित करने की खुद ही वितरित करने के लिए। तो आप सभी का सही आंसर है विकल्प नंबर सी, यानी कि यह एक दरार घाटी के माध्यम से बढ़ती है। तो विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी और देश की पांचवी सबसे बड़ी नदी मानी जाती है, लेकिन यह वितरिका के पास नहीं है क्योंकि यह एक दरार घाटी के माध्यम से होकर गुजरती है। नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में ये जो है 1077 किलोमीटर बहती है, 1077। अगर कुल लंबाई की बात करें तो तेरह सौ बारह किलोमीटर बहती है। मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कहा जाता है इसके लिए। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर आपसे तीन पूछा गया है, बरना सहायक नदी है खालिस्तान की, किसकी सहायक नदी है ये आपके लिए बताना है, बताइए। बरना पूछा गया है, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, यहाँ पर दिया गया है आपका क्वेश्चन नंबर तीन, दो सौ तीनवा क्वेश्चन पूछा गया है और दो सौ तीन में आपका यहाँ पर क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा। बरना सहायक नदी है किन की, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है नर्मदा की। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी सही आंसर होगा, नर्मदा जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। एमपीजी के पढ़ रहे हैं, एमपीजी के है अपना जो भी एमपीजी के मतलब जिसको भी एमपीजी के पूछा जाता है तो वह इस क्लास से जुड़िएगा। नर्मदा द्वारा गठित जल निकासी व्यवस्था है, ये आपके लिए बताना है। सलाखें हैं या फिर वृक्ष के समान या फिर रेडियल है या फिर आयताकार है, बताइए। हरीश जी, अंकित जी, विशाल जी, क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 204 में आपके लिए सही आंसर बताना है। नर्मदा द्वारा गठित जल निकासी व्यवस्था है, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा सलाखें। आपका विकल्प नंबर एक जो है वह आपका सही आंसर होगा। सलाखें जिन्होंने भी चयन किया है विकल्प नंबर ए, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, लोकप्रिय शिव मंदिर जो कि बेतवा नदी के तट पर स्थित है खालिस्तान में स्थित है, बताइएगा। उज्जैन में, मांडू में, भोजपुर में या फिर रीवा में, बताइए। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है आपसे कि लोकप्रिय शिव मंदिर जो कि बेतवा नदी के तट पर है खालिस्तान में स्थित है, कहाँ पर स्थित है बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 25 आपसे पूछा गया है और 25 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि ये भोजपुर में। कहाँ पर? भोजपुर। आपका विकल्प नंबर सी जो है वह आपका सही आंसर। मध्य प्रदेश के रायसेन जिले से बहने वाली <laughs> बेतवा नदी के किनारे प्रसिद्ध शिव मंदिर भोजपुर में स्थित है। ग्यारहवीं सदी में परमार वंश के राजा भोज द्वारा निर्मित विशाल शिवलिंग वाले इस मंदिर को उत्तर भारत का सोमनाथ कहा जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, किस नदी को प्राचीन समय में चर्मावती कहा जाता था, बताइएगा। चयन कीजिएगा, चंद्रशेखर नदी को, चंबल को, तवा को या फिर पार्वती को, बताइए। चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, किस नदी को प्राचीन समय में चर्मावती कहा जाता था, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, क्या होगा सही आंसर? विकल्प नंबर बी यानी कि चंबल आपका यहाँ पर सही आंसर है। चंबल आपका सही आंसर है। देखिएगा बहुत सारे ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम में पूछे भी गए हैं क्वेश्चन। और चंबल नदी जो है मध्य प्रदेश की महू तहसील की जानापा पहाड़ी से निकलने वाली चंबल नदी का प्राचीन नाम जो है चर्मवती या चमर्णवती जो है इसका प्राचीन नाम है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, कौन सी नदी जो है दक्षिण दिशा में नहीं बहती? दक्षिण दिशा में नहीं बहती है, बताइएगा। निम्न में से बताना है, गोदावरी, बाणगंगा, केन या फिर नर्मदा, बताइए। सर इंद्रावती यहाँ पर 207वां क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और 207 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर आपका सी सही आंसर है। केन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। केन जिन्होंने भी चयन किया है, दिए गए विकल्पों में से मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड की जीवन रेखा कहा, कहा जाता है किसको? केन नदी को। केन नदी जो है केमू जो है कैमूर पहाड़ियों से निकलकर उत्तर की ओर बहती हुई यमुना नदी में मिल जाती है, अर्थात जो दक्षिण की ओर नहीं बहती है। बिल्कुल सही। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर ये जो केन नदी है वह आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर आठ पूछा गया है, क्या पूछा गया है देखिएगा। आठवां क्वेश्चन, प्राणहिता संगम किन दो नदियों का संगम है? प्राणहिता पूछा गया नर्मदा और तवा का, बेनगंगा और वर्धा का, काली सिंध और चंबल का, कुमारी और सिंध का। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है आठ और आठ में आप सभी का सही आंसर बताना है। प्राणहिता संगम किस दो नद, किन दो नदियों का माना जाता है? तो विकल्प नंबर आपका सी सही आंसर है, बेनगंगा और वर्धा। बेनगंगा और वर्धा विकल्प नंबर आपका जो सी है वह आपका सही आंसर है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही। जिन्होंने आठ में सी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि वर्धा नदी कहाँ से निकलती है? छिंदवाड़ा से, सिवनी से, बैतूल से, उज्जैन से। वर्धा बताना है और वर्धा नदी निकलती है कहाँ से? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर यहाँ पर जो सी है वह आपका सही आंसर है, यानी कि बैतूल से। कहाँ से? बैतूल आपका यहाँ पर सी वाला विकल्प जो है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। वर्धा नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के बैतूल की मुल्ताई तहसील के बर्धन शिखर से होता है। यह नदी तेरह किलोमीटर तक छिंदवाड़ा जिले की दक्षिणी सीमा बनाते हुए महाराष्ट्र में प्रवेश करती है। इसकी कुल लंबाई 525 किलोमीटर, रकबा क्षेत्र चौबीस हजार सतासी वर्ग किलोमीटर है। वर्धा नदी महाराष्ट्र में बेनगंगा से मिल जाती है, ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दर्दी जलप्रपात जो है किस नदी पर स्थित है बताइए? या चंबल, नर्मदा, सो, सोन या फिर बीहड़। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, क्या होगा सही आंसर? दर्दी जलप्रपात जो है किस नदी पर स्थित है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा?
तो बिल्कुल सही आप सभी का सही आंसर है नर्मदा आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर सी जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर है। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नर्मदा नदी अनेक जो है सुंदर प्रपातों का निर्माण करती है, जलप्रपातों का। इनमें से एक बर्दी जलप्रपात जो है दर्दी जलप्रपात, ये प्रदेश के खंडवा खंडवा जिले में बनाती है दर्दी जलप्रपात को। बिल्कुल सही। होशंगाबाद जो है किस नदी के किनारे बसा है? लाइक अवश्य कर लेंगे सभी लोग जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है। पार्वती, नर्मदा, बेतवा या फिर ताप्ती। होशंगाबाद बताना है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर चयन कीजिएगा, क्या होगा सही आंसर? होशंगाबाद किस नदी के किनारे स्थित है? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है विकल्प नंबर आपका बी सही आंसर होगा नर्मदा। क्या सही आंसर? नर्मदा आपका बी वाला जो विकल्प है वह आपका सही आंसर है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही। मध्य प्रदेश का होशंगाबाद नगर जो है पवित्र पवित्र नदी नर्मदा के किनारे स्थित एक ऐतिहासिक नगर माना जाता है। बिल्कुल सही, जो वर्तमान में जिला मुख्यालय और संभाग मुख्यालय भी है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है बारह, मध्य प्रदेश की कौन सी नदी खंबात की खाड़ी में गिरती है? खंबात की खाड़ी में गिरती है वह नदी बताना है, चंबल है, बेतवा है या फिर ताप्ती है या सोन है। चयन कीजिएगा सभी लोग। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, मध्य प्रदेश की कौन सी नदी खंबात की खाड़ी में गिरती है? तो आप सभी का यहाँ पर बारह में सही आंसर है आपका सी यानी कि ताप्ती। ताप्ती आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर सी जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर है। ताप्ती जो है पश्चिमी भारत की प्रसिद्ध नदी है। भारत या मध्य प्रदेश राज्य के बैतूल के मुल्ताई से निकलकर अर्थात यह नदी पूर्व से पश्चिम की ओर बहती हुई लगभग 825 किलोमीटर दूरी तय करती है और खंबात की खाड़ी में जाकर मिलती है। इसकी <coughs> ये पूर्णा इसकी प्रमुख नदी है, इसे सूर्यपुत्री भी कहा जाता है। सोन नदी की लंबाई कितनी है? सोन नदी आपने नाम सुना होगा, इसकी लंबाई बताने आपके लिए 380 है, यहाँ पर 580 किलोमीटर, 785 किलोमीटर या 980 किलोमीटर। तो सोन नदी की लंबाई आपसे पूछा गया है और इसकी लंबाई मानी जाती है 785 किलोमीटर। कितनी? 785, यानी कि विकल्प नंबर आपका जो सी है वह सही आंसर होगा। सोन नदी जो है गंगा नदी की सहायक नदी मानी जाती है। इसका उद्गम जो है स्थल मैकाल पर्वत के अमरकंटक नामक पठारी भाग से इसका जो है उद्गम माना जाता है। सोन नदी को ही सोनभद्र नाम से के नाम से पुकारा जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया चौदह, चूलिया जलप्रपात जो है किस नदी पर स्थित है? चूलिया जलप्रपात सोन नदी पर, चंबल नदी पर, बेतवा नदी पर या क्षिप्रा नदी पर? बताइए।
क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। चौदहवा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, चूलिया जलप्रपात पूछा गया है, ये आपका चंबल नदी पर है। कौन सी नदी पर? चंबल। आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। चा से चूलिया और चा से चंबल, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है? मंदार जलप्रपात जो है किस नदी पर है? मंदार बताना है, चंबल पर, काली सिंध पर, बेतवा पर या फिर नर्मदा नदी पर। लाइक अवश्य कर लेंगे सभी लोग जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक अवश्य करते जाइएगा। और मंदार जलप्रपात बताने किस नदी पर है, तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी सही आंसर है, यानी कि नर्मदा। किस नदी पर? नर्मदा आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। मंदार जलप्रपात नर्मदा नदी पर द्वारा निर्मित है। यह जलप्रपात हंडिया तथा बड़वाह के मध्य स्थित है। यह नेमावर से करीब 40 किलोमीटर पर मंदार मंदार पर और पंसा पंसासा के करीब 40 किलोमीटर पर ददराई में नदी जो है लगभग 12 मीटर की ऊंचाई से गिरकर इन जलप्रपातों का निर्माण करती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि पुरा स्थल एरन किस नदी के किनारे स्थित है? पुरा स्थल माना जाता है। और आप सभी का सही आंसर है कि पुरा स्थल एरन किस नदी के किनारे स्थित है? बीना नदी, काली सिंध नदी, टमस नदी या फिर यहाँ पर नर्मदा नदी। तो आपका बीना नदी विकल्प नंबर ए जो है वह आपका सही आंसर है। बीना नदी जिन्होंने भी चयन किया है। एरन जो है, एरन मध्य प्रदेश के सागर जिले के में विदिशा के निकट बेतवा नदी के किनारे विंध्याचल पर्वतमालाओं की एक पठार में स्थित एक वैष्णवन क्षेत्र है, जो कि मंदिरों की एक महान श्रृंखला के रूप में जाना जाता है। बीना नदी बेतवा नदी की सहायक नदी है। एरण में चार सांस्कृतिक स्तर ताम्र ताम्रशीय कालीन लोह युगीन तथा दो परवर्ती हैं। मंडला बताना किस नदी के किनारे स्थित है, बताइएगा। चयन कीजिएगा बैनगंगा, तवा, चंबल या फिर नर्मदा। क्वेश्चन नंबर 18 आपसे पूछा गया है, मंडला जो है ये किस नदी के किनारे स्थित है? मंडला बताइएगा। चार विकल्प हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन चयन कीजिएगा। और आप सभी का सही आंसर है कि नर्मदा, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। नर्मदा जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर है। देखिएगा, मंडला नगर नर्मदा नदी के किनारे जबलपुर से 45 मील दक्षिण पूर्व में जिले का प्रशासनिक केंद्र जो तीन ओर से नर्मदा द्वारा घिरा हुआ है। मंडला प्रदेश का एक आदिवासी बहुल जिला है। विश्व प्रसिद्ध कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो है उद्यान है ये यहीं पर है। कहाँ पर? मंडला जिले में। ये पूछा जाता है। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नांकित में से आपको बताना है कौन सा प्रपात मध्य प्रदेश में स्थित है। बताइएगा, जोग प्रपात या फिर यहाँ पर दूध सागर प्रपात या फिर कादम्बी प्रपात या फिर धुआंधार प्रपात। क्वेश्चन नंबर 19 में आपके लिए चयन करना है। तो अपन ने अब भी पढ़ा था धुआंधार जो जलप्रपात है, धुआंधार जलप्रपात ये मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले का प्रसिद्ध जलप्रपात है, जो कि मध्य प्रदेश के बाद जो है भेड़ाघाट में स्थित है। यहाँ पर नर्मदा नदी की धारा जो 50 फीट ऊपर से गिरती है, जल का जिसका जल सफेद धुएं के समान उड़ने लगता है। तो देखिए नर्मदा नदी जो का जो पानी है वह 50 फीट से नीचे गिरता है, जिसका जल कैसा है, सफेद है और धुएं के समान उड़ने लगता है। इसी कारण इसे क्या कहते हैं, धुआंधार जलप्रपात कहते हैं। जबकि जोग प्रपात, दूधसागर प्रपात तथा कादम्बी जो प्रपात है कर्नाटक जिले में माने जाते हैं, स्थित हैं जलप्रपात। क्वेश्चन नंबर आपसे 20 पूछा गया है, कौन सी नदी बेत्रवती के नाम से भी जानी जाती है? बताइएगा, बेतवा, चंबल या फिर सोन नदी या फिर ताप्ती नदी। बताइए 220 का सही आंसर चयन करना है, कौन सी नदी बेतवा नदी के नाम से जानी जाती है? तो आप सभी का सही आंसर है कि विकल्प नंबर एक सही आंसर है बेतवा आपका सही आंसर है। जो बेतवा है बेतरा बेत्रावती के नाम से जानी जाती है, बिल्कुल सही। बेतवा यमुना की सहायक नदी है, ये रायसेन जिले से निकलकर उत्तर पूर्व से उत्तर से पूर्व की दिशा में बहती है। जबकि चंबल का प्राचीन नाम चर्मावती है। ताप्ती को सूर्यपुत्री भी कहा जाता है। मध्य प्रदेश के किस नदी को सूर्य भगवान की पुत्री कहा जाता है? तो अब भी पढ़ा अपन ने, ताप्ती को कहा जाता है। तो विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, ए, कौन सा बाईसवां क्वेश्चन है कि किस नदी को मालवा की गंगा कहा जाता है? मालवा की गंगा कहा जाता है क्षिप्रा को, सिंध को, चंबल को या फिर यहाँ पर बेतवा को। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, सभी लोग चयन कीजिएगा क्या होगा सही आंसर। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है क्वेश्चन नंबर 22 में विकल्प नंबर आपका एक सही आंसर है क्षिप्रा को। किसको? क्षिप्रा को आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। जो क्षिप्रा है ये मालवा की गंगा, इसी को कहा जाता है क्षिप्रा को। क्षिप्रा नदी मालवा से होकर जो है प्रकट होकर मालवा में ही आत्मसमर्पित हो जाने वाली नदी में अग्रणी है। इसका उद्गम इंदौर के निकट काकरीवर्णी से जो है इसका उद्गम माना जाता है। किसका? क्षिप्रा नदी का उद्गम स्थल। क्षिप्रा नदी के किनारे उज्जैन बसा है, महाकाल की नगरी। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जामों में पूछा गया क्वेश्चन है कि कपिल धारा झरना किस नदी पर निर्मित है? नर्मदा पर, ताप्ती पर, सोन पर या फिर क्षिप्रा पर। देखिए एसआई में पूछा गया, पुलिस कांस्टेबल असिस्टेंट में भी, ग्रुप दो में भी और बहुत सारे एग्जामों में ये क्वेश्चन पूछा गया है आपका। और नर्मदा जिन्होंने भी चयन किया विकल्प नंबर एक कपिल धारा मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले में इस नर्मदा नदी पर स्थित जलप्रपात है। यह जलप्रपात जो है नर्मदा नदी के उद्गम स्थल अमरकंटक से लगभग 10 किलोमीटर दूरी पर स्थित है। यहाँ पर नर्मदा नदी का पानी जो है 150 फीट की ऊंचाई से है जलप्रपात का निर्माण करती है नर्मदा नदी। तो बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, निम्न में से किस नदी का उद्गम मध्य प्रदेश में नहीं है? बताइएगा, बाणगंगा, क्षिप्रा, चंबल या फिर बनास। वह नदी आपके लिए सभी के लिए चयन करना है, कौन सी वह नदी है जिसका उद्गम मध्य प्रदेश में नहीं है? बनास आपका सही आंसर होगा। दिए गए विकल्पों में से बनास आपका सही आंसर होगा। देखिएगा, बाणगंगा, क्षिप्रा, चंबल नदी का उद्गम मध्य प्रदेश में, जबकि बनास नदी जो है राजस्थान की राजसमंद जिले के अरावली पर्वत श्रेणियों में कुंभलगढ़ के पास वीरों का मठ से निकलती है। ये बनास एकमात्र ऐसी नदी है जो संपूर्ण चक्र राजस्थान में ही पूरा करती है। कौन सी नदी? बनास नदी। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर 25 पूछा गया, निम्न में से कौन सी नदी मध्य प्रदेश से होकर नहीं बहती है? बताइएगा, चयन कीजिएगा, चंबल या फिर महानदी या फिर कावेरी या फिर नर्मदा। बताइए सोनी जी क्या होगा सही आंसर। 25वां क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, कौन सी नदी मध्य प्रदेश से होकर कुछ नहीं बहती है? तो आप सभी का सही आंसर है महानदी। क्या होगा सही आंसर? विकल्प नंबर आपका बी वाला जो है वह आपका सही आंसर होगा। बिल्कुल सही। चंबल जो है महू से उद्गम होता है, नर्मदा का अमरकंटक से, और खंड कावेरी जो है इसका खंडवा मध्य प्रदेश में प्रवाहित होने वाली नदियां हैं, जबकि महानदी छत्तीसगढ़ उड़ीसा अंचल की सबसे बड़ी नदी है महानदी। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर 26 पूछा गया है कि बेतवा नदी, सॉरी तवा नदी बताना है, तवा नदी किस नदी की उपनदी है? बताइए। नर्मदा, गंगा, ताप्ती या फिर सोन नदी। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर 26 पूछा गया है, तवा नदी किस नदी की उपनदी है? तो आप सभी का सही आंसर होगा नर्मदा नदी। नर्मदा नदी आपका विकल्प नंबर एक, जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका सही आंसर है नर्मदा नदी। तो सभी के लिए पता है ये अनूपपुर जिले के अमरकंटक से निकलती है। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, मध्य प्रदेश में सहस्त्रधारा जलप्रपात किस नदी पर है? तो क्या होगा सही आंसर? ताप्ती, नर्मदा, चंबल या फिर माही। सत्ताईसवां क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, और 27 में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? मध्य प्रदेश में सहस्त्रधारा जलप्रपात किस नदी पर है? तो आप सभी का सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि नर्मदा आपका सही आंसर होगा। नर्मदा आपका सही आंसर है। जीवन रेखा कहा जाता है मध्य प्रदेश की जीवन रेखा नर्मदा नदी को। महेश्वर में एक प्राचीन स्थान है, कहा जाता है कि सह, सहस्त्रबाहु ने नर्मदा के प्रवाह को रोकने का प्रयास किया था, किंतु नर्मदा कई बार कई धाराओं में बंटकर बहने लगी, इसलिए इसका जो नाम है वह सहस्त्रधारा पड़ा। तो बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में निम्न नदियों में से कौन सी नदी मध्य प्रदेश में आरंभ नहीं होती? बताइएगा, चंबल, बनास, बैनगंगा या फिर क्षिप्रा। तो नहीं पूछा गया है, तो आप सभी का सही आंसर है कि बनास आपका जो बी वाला विकल्प है दिए गए विकल्पों में से बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, क्योंकि बाणगंगा, क्षिप्रा, चंबल नदी का उद्गम मध्य प्रदेश में होता है, जबकि अभी पढ़ा था अपन ने बनास नदी, ये जो है बनास नदी राजस्थान के कुंभलगढ़ के पास वीरों का मठ से निकलती है। बनास एक ऐसी नदी है जो संपूर्ण चक्र राजस्थान में ही पूरा करती है। कौन सी नदी? बनास नदी। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है उनतीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से मध्य प्रदेश की किस नदी पर आपको चचाई प्रपात मिलेगा? वह आपके लिए नदी बताना है, महानदी है, बीहड़ है, सोन है, नर्मदा है, बताइए। मध्य प्रदेश की किस नदी पर आपके लिए बी जो चचाई जलप्रपात है ये आपको मिलेगा? तो आप सभी का सही आंसर है बीहड़ नदी। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो बी है वह आपका सही आंसर होगा। बीहड़ नदी पर निर्मित चचाई एक खूबसूरत जलप्रपात है जो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जलप्रपात है, 115 मीटर गहरा और 175 मीटर चौड़ा है। बीहड़ नदी के एक घाटी में गिरने से यह प्रपात बनता है। चचाई ग्राम के निकट इस जलप्रपात के स्थित होने के कारण इसका नाम चचाई जलप्रपात पड़ा है। ये भारत का तेईसवां सबसे बड़ा जलप्रपात माना जाता है। कौन सा जलप्रपात? चचाई जलप्रपात। क्वेश्चन नंबर तीस आपसे पूछा गया, निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर चेदी राज्य बसा था? बताइएगा, क्षिप्रा, चंबल, बेतवा या फिर इनमें से कोई नहीं। तीस में आपके लिए चयन करना है और तीस में आप सभी का सही आंसर बेतवा। क्या सही आंसर? बेतवा। चेदी आर्यों का एक अति प्राचीन वंश है। चेदी राज्य जो है आधुनिक बुंदेलखंड मध्य प्रदेश डिवीजन में यमुना नदी के दक्षिण में और बेतवा नदी के किनारे पर बसा हुआ था। यह दक्षिणी प्रदेश चेदी देश के नाम से जाना जाता था। तो ये आपका बिल्कुल सही बेतवा आपका सी वाला जो विकल्प है वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। तवा, देनवा और शक्कर निम्न में से किस नदी की सहायक नदियां हैं? क्वेश्चन नंबर इकतीस में आपके लिए बताना है, नर्मदा की या फिर चंबल की या फिर क्षिप्रा की या फिर ताप्ती नदी की। किसकी सहायक नदियां मानी जाती हैं? तवा, देनवा और शक्कर।
क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। इकतीसवां क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। इकतीस में आप सभी का सही आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि नर्मदा आपका सही आंसर होगा। बिल्कुल सही। नर्मदा नदी जिसे रेवा के नाम से भी जाना जाता है, नर्मदा की प्रमुख सहायक नदियां बनरास हैं, सॉरी बन, बन बरनार हैं, बंजर, शेर, शक्कर, दूधी, तवा, कुंदी, देव, हिरण, तिंदौली, वरना, चंद्रशेखर, कानन, मान, कूटी, हथनी आदि जो है नर्मदा नदी की सहायक नदियां मानी जाती हैं। पूर्णा, गिरना, बोरी एवं शिवा नदियां किस नदी की सहायक नदियां मानी जाती हैं? क्वेश्चन नंबर आपसे पूछा गया है 232, तवा की, नर्मदा की, सोन की या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर यहाँ पर इनमें से कोई नहीं, डी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। देखिएगा यहाँ पर पूर्णा, गिरना, बोरी, शिवा नदियां जो हैं ताप्ती नदी की सहायक नदियां हैं। ताप्ती आपका प्रश्न में दिया ही नहीं था, बिल्कुल सही। ताप्ती नदी का उद्गम स्थल जो है मध्य प्रदेश जिले में मध्य प्रदेश से इसका उद्गम होता है। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, बुंदेलखंड के पठार की प्रमुख नदी या नदियां हैं, ये आपके लिए बताना है। बेतवा है या फिर धसान है, कैन है या फिर सभी सही है। बुंदेलखंड पठार की पूछा है तो बुंदेलखंड पठार में आपका सभी सही आंसर होगा कि सभी सही है। देखिएगा बुंदेलखंड का पठार जो है ग्रेनाइट और नीस चट्टानों से बना है। यहाँ की जलवायु महाद्वीपीय प्रकार की है। बुंदेलखंड के पठार की प्रमुख नदियां बेतवा, केन, धसान, सिंध, ये नदियां जो हैं बुंदेलखंड पठार की नदियां मानी जाती हैं। बहुत बढ़िया। इस प्रकार जो है आज के वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर थे एमपीजीके के। आगे भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो अपन कल की क्लास में कंप्लीट करेंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से रोज जुड़ना है और लाइक शेयर अवश्य।